My kitchen your taste में सभी को स्वागत है। बताइए आज की रेसिपी क्या है? देखते ही मालूम पड़ता है तिल की लाडू। तिल हमारे बॉडी को फाइबर देता है, साथ ही साथ बहुत सारे न्यूट्रिशन से भरा है। इसे विंटर में ज़्यादा खाया जाता है। तिल में बहुत सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ है। यहाँ मैंने तीन कप तिल लिया, तीन कप गुड़ लिया है। तिल और गुड़ को सेम मात्रा में लेना है। 10 से 12 टेबलस्पून शेंगदाना लिया है। साथ ही साथ मैंने वन फोर्थ नारियल को लंबा लंबा स्लिट करके लिया है। इसके साथ ही मैंने वन टीस्पून पेपर लिया है, काली मिरी लिया है, साथ में आठ इलायची लिया है। वन फोर्थ कप पानी भी लिया है गुड़ की पाक बनाने के लिए। थोड़ी सी घी लिया है लड्डू बनाने के लिए। तिल के लाडू के स्वाद बढ़ाने के लिए यहाँ मैंने तिल को रोस्ट करके लाडू बनाऊँगी। जितनी भी तिल लिया है उसकी हाफ पोर्शन को मैं पहले रोस्ट करूँगी। गैस की फ्लेम को मीडियम में रख के लाइटली रोस्ट कीजिए। करीब थर्टी से फोर्टी फाइव सेकेंड्स तक ही फ्राई कीजिए। थोड़ी सी ज़्यादा हुआ तो भी तिल की कड़वापन बढ़ेगा। इस तरह से थोड़ा थोड़ा लेके रोस्ट कीजिए। सारे इक्वली फ्राई हो जाएगा, लाडू की टेस्टी भी बढ़ता है। तिल को अच्छी तरह से भूनना भी ज़रूरी है। इसके बाद मैंने शेंगदाना को हल्का सा फ्राई करूँगी। देखिए मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करूँगी। सारी इक्वली फ्राई होने के बाद इसका छिलका निकाल के रेडी करूँगी। तिल की लाडू की स्वाद बढ़ाने के लिए यहाँ मैंने one fourth dry coconut pieces को लिया है। इसे आप गोल्डन कलर होने तक फ्राई कीजिए। यहाँ मैंने स्पेशल INGREDIENTS ऐड करूँगी, वो है वन टीस्पून पेपर। पेपर की स्वाद तिल की लड्डू में बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार ट्राई कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। गुड़ वाले Til ladoo बनाने के लिए यहाँ मैंने थिक बॉटम वाला kadai लिया है। इसके अंदर गुड़ डाला है, साथ ही साथ वन फोर्थ कप पानी मिलाऊंगी। गुड़ की पाक अच्छे से तैयार करना है, इसके लिए मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। बाकी की तैयारी करेंगे। यहाँ छिलके रखा हुआ शेंगदाने को हम दरदरा पीस के तैयार करेंगे। dry coconut के पीसेस को भी बिल्कुल बारीक पीस के लूँगी। याद रखिए हम गैस में गुड़ की पाक रखा है। गैस की फ्लेम को लो में रख के हम ये सब तैयारी करेंगे तो आपकी टाइम बचता है। इसके बाद यहाँ मैंने पेपर और elaichi को भी बारीक पीस के लूँगी। ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो ही मिलाइए।
ये तीनों चीज़ों को आप फटाफट रेडी कीजिए। देखिए इस तरह से फाइन पाउडर तैयार कीजिए। यहाँ मैंने गुड़ की पाक रखा है, वो पिघल कर आया है। देखिए इस तरह से हिलाते रहिए। बिल्कुल सही गुड़ की पाक को चेक करने के लिए यहाँ मैंने पानी में दो तीन बूंद गिराया है। इसे आप फोल्ड करने के टाइम लड्डू बनाने को आना चाहिए। गुड़ की पाक तैयार होने के बाद यहाँ मैंने क्रश करके रखा हुआ शेंगदाना, साथ ही साथ कोकोनट का पाउडर, पेपर और इलायची का पाउडर, ये तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी। सारी चीज़ें अच्छे से मिलने के बाद रोस्ट करके रखा हुआ तिल को भी मिलाऊँगी। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कीजिए और सारी चीज़ों को मिक्स कीजिए। इसे आप धीरे से करना होगा, नहीं तो हाथ में आपको गरम झटका लगेगा। इसके लिए आप सावधानी से इसे मिक्स कीजिए और गैस को बंद कीजिए। लड्डू बनाने को आसान होना चाहिए, इसके लिए यहाँ मैंने ये मिक्सचर को दूसरा प्लेट में ट्रांसफ़र करूँगी। हल्का सा ठंडा होने के बाद लड्डू बनाना शुरू कीजिए। फटाफट लड्डू बनाने को कोशिश कीजिए। ज़्यादा ठंडा हुआ तो आपकी लड्डू सही नहीं बन पाएगा, अखड़क होने लगता है, लड्डू नहीं बन पाएगा। गरम गरम लड्डू बनाना इतनी आसान नहीं है, हाथ जलता है। इसके लिए घी या तेल को हाथ में लगा कर ही लड्डू बनाइए। फटाफट लड्डू बना के तैयार कीजिए। सारी लड्डू परफेक्ट बन के तैयार है। देखिए दोस्तों, देखते ही मालूम पड़ता है कितनी परफेक्ट बनी है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और बनाकर प्यार से आपकी परिवार को खिलाइए। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए।